Hey everyone, welcome back to my cooking channel. और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मेरी लंच रेसिपी। और लंच में मैंने बनाई है एकदम देसी स्टाइल में chana dal tadka और साथ में मैंने बनाए हैं मटर वाले चावल। एकदम से डिलीशियस बन के रेडी हुए थे। chana dal tadka बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले ली है एक कटोरी से भी कम चने की दाल और ये ना घर की दाल है।
घर की दाल से मेरा मतलब है कि हमारे खुद के खेतों के चने से बनाई हुई दाल, और चक्की भी घर पे लगी हुई है तो मम्मी घर पे ही पीस लेती है और मेरे को भी भिजवा देती है। पर इसमें ना काले दाने रह जाते हैं बीच बीच में, तो बहुत ज़्यादा ना रहे इसलिए थोड़े बहुत इसमें से बीच में से मैंने साफ़ कर लिए थे। जो कि मार्केट में जो दाल मिलती है वो तो एकदम से साफ़ सुथरी सी मिलेगी, उसमें काला दाना भी नहीं रहेगा और लगभग सेम साइज़ की रहेगी। लेकिन घर पे पीसी हुई होती है तो इसमें काला दाना भी रह जाता है। चने का साइज़ छोटा बड़ा होता है तो दाल भी छोटी बड़ी रहती है और कोई मतलब टूट भी जाती है पीसते टाइम। दाल को मैंने डायरेक्ट डाल लिया था कुकर में और अब इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लिया था ताकि दाल में कोई डस्ट हो वो भी निकल जाए और चने का कोई छिलका रह गया हो वो भी अच्छे से साफ़ हो जाए। तो मैंने दाल को ना पहले भिगो के नहीं रखा था। आप यदि दाल को पहले भिगो के रखोगे ना, घंटा एक घंटा पहले भिगो के रख दोगे तो आपकी दाल और भी ज़्यादा अच्छी बन जाएगी। तो दो कटोरी मैंने यहाँ पे डाल दिया था पानी, क्योंकि थोड़ा पानी दाल में भी था ना और दाल लगभग पौना कटोरी ही थी, फिर भी ढाई कटोरी के टोटल लगभग मैं ढाई कटोरी के लगभग यहाँ पे पानी डालूंगी। तो दाल को बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाऊंगी, बच्चों को गाढ़ी दाल ही पसंद है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची, अदरक और लहसुन। तो सुबह जब बच्चे स्कूल गए थे तब तो मैंने उनको पनीर परांठा बना के दे दिया था, लेकिन अब आते ही खाना मांगेंगे तो उनको ये बहुत ज़्यादा उनको पसंद आती है चना दाल और साथ में चावल। तो अभी मैं बना के उनके लिए रख देती हूँ। और आज जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, कोई पहली बार भी यदि आप बना रहे हो ना तो भी आपकी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होगी। तो सबसे पहले मैंने क्या किया कि टमाटर को ऐसे काट लेना। तो दाल को मैंने अलग से बॉईल नहीं कर रहा है, सारी चीज़ें साथ में ही डालेंगे और साथ में ही फिर इसमें सीटी लगवाएंगे। तो पहले से अलग से दाल को बॉईल नहीं करना है। और यदि आप ऐसे दाल बनाओगे ना एकदम देसी तरीके से, जैसे दादी नानी हमारी बनाती थी, ऐसे ना दाल में एक अलग ही फ्लेवर निकल के आता है, बहुत ज़्यादा ये लाजवाब लगती है। तो यह प्याज भी काट लिया था और उसके बाद जो अदरक लहसुन और हरी मिर्ची ली थी ना उसको भी मैंने साफ़ कर लिया था। अदरक लहसुन और हरी मिर्ची को मैं कुंडी में कूट रही हूँ, क्योंकि यदि मिर्ची और अदरक बच्चों के मुंह में आती है ना तो बच्चों को पसंद नहीं आती। आप चाहें तो इन सबको बारीक बारीक साथ में टमाटर प्याज के साथ ही काट के डाल सकते हो। तो अदरक और लहसुन भी कूट के हो गया था रेडी। अब सब चीज़ों को हम डाल देंगे दाल के साथ ही।
तो ये यहाँ पे मैंने डाल दिए थे टमाटर प्याज और उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दी थी कूट के रखा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। कुंडी को धो के डाल देंगे ताकि अदरक और लहसुन वेस्ट ना जाए। अब इसमें ऐड कर देंगे मसाले। सबसे पहले मैंने इसमें डाल दिया था आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और आधे से आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे डाल दिया था रेड चिल्ली पाउडर। बहुत ही कम डाला था कि हल्का सा ना दाल में अच्छा कलर आ जाए, क्योंकि जो मैंने हरी मिर्ची डाली ना काफ़ी तेज़ है, दाल में तीखापन उसी मिर्ची से हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आधा भी यदि आप नहीं डालना चाहिए ना इसमें लाल मिर्च, तो बिना लाल मिर्च के भी आप इसे बना सकते हो, ये बहुत ही टेस्टी बनेगी। एक मैंने यहाँ पे डाल दी है मोटी काली इलायची और एक चम्मच मैंने डाल दिया यहाँ पे देसी घी और ये यहाँ पे मैंने डाल दी है कस्तूरी मेथी। अब पाँच से छः इसमें सीटी लगवा दूंगी। घी डालने से क्या होगा कि दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनेगी और सीटी जब लगेगी ना तो सीटी से बाहर भी नहीं आएगी। बाद में आप देखना कि थोड़ी सी भी दाल हमारी बाहर नहीं आती है। वैसे जब हम दाल को बॉईल करने के लिए रखते हैं ना तो कई बार बाहर आ जाती है, लेकिन यदि हम घी डाल देते हैं तो फिर दाल बाहर नहीं निकलती। उसके बाद मैंने कटोरी में डाल दी है राइस, साथ में बना रही हूँ राइस, तो थोड़े से चावल ना नीचे गिर गए थे, उसको भी मैंने साफ कर दिया था और चावल को धो लिया था। और चावल को भी मैंने पहले से भिगो के नहीं रखा था, आप चाहें तो चावल को पहले से भिगो के रख सकते हैं। तो चलिए अब चावल को भी तड़का लगा देते हैं। तो दाल को मैंने दूसरे गैस पे ट्रांसफ़र कर दिया था और पतीला रख दिया है गैस पे और इसमें डाल दिया है एक चम्मच देसी घी। और जैसे ही घी गर्म हो गया था मैंने इसमें डाल दिया था जीरा और कुछ मैंने यहाँ पे डाल दिए थे खड़े मसाले। एक मैंने डाल दिया था स्टार, एक मैंने डाल दी थी ये आ, मोटी काली इलायची। तो ये आप चाहें तो ना सिंपल इसको बना सकते हो, सिंपल जीरे का तड़का लगा के। और यदि आप कुछ खड़े मसाले डालते हो तो हमारे चावल में बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है और बहुत ही अच्छी खुशबू। तो मैंने तेज़ पत्ता भी डाल दिया था और अब मैंने इसमें ऐड कर दी है मटर। तो मैं सिर्फ मटर राइस बना रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पे थोड़े से आलू या फिर कुछ और सब्जियाँ भी डाल सकते हो, या फिर सिंपल आप चावल भी बना सकते हो। दाल के साथ सिंपल चावल भी अच्छे लगते हैं। तो एक कटोरी चावल थे ना, तो डेढ़ कटोरी के लगभग मैंने यहाँ पे डाल दिया है पानी। इससे ना चावल एकदम से परफेक्ट बन के रेडी हो गए। वैसे चावल पे डिपेंड करता है कि कोई चावल ना ज़्यादा पानी सोखता है तो कोई कम सोखता है। तो एक कटोरी के साथ मैंने डेढ़ कटोरी यहाँ पे पानी डाल दिया है और स्वाद अनुसार मैंने यहाँ पे डाल दिया है नमक। अब एक तो इस पर अच्छे से बॉईल आने दूंगी और उसके बाद आंच को स्लो कर दूंगी चावल वाले को, ताकि हमारे चावल एकदम से खिले खिले बन के रेडी हो। और दाल को पाँच से छः सीटी आने दी थी, चावल भी बन के रेडी हो गए थे और मैं वापस से आ गई हूँ किचन में। तो चलिए देख लेते हैं।
ये देखिए हमारे चावल कितने लाजवाब बन के रेडी हुए, उनमें खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही थी, एकदम से खिले खिले बन के रेडी हुए हैं। अब दाल को भी चेक कर लेते हैं कि एकदम से अच्छे से गल गई है या नहीं। और ये आप देख सकते हैं कि दाल अच्छे से गल गई थी, ना तो एकदम से मतलब ज़्यादा पतली बनी थी और ना ही एकदम से ये गाढ़ी बन के रेडी हुई थी। अब हम दाल पे लगाएंगे तड़का। वैसे तो यहाँ पे तड़का आप चाहें तो ना भी लगाओ तो भी चलेगा, क्योंकि हमने सभी मसाले भी डाल दिए थे, घी भी डाल दिया था। लेकिन अब हम ऊपर से तड़का लगाएंगे तो दाल का स्वाद एकदम से बढ़ जाएगा। जैसे ढाबे में बनती है ना, वैसी दाल ये बनके रेडी होएगी। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है तड़का पैन और इसमें डाल दिया है एक चम्मच देसी घी। और जैसे ही घी गर्म हुआ मैंने इसमें डाल दिया है जीरा। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये कड़ी पत्ता। आप चाहें तो यहाँ पे तेज पत्ता डाल सकते हो, अदरक लहसुन भी डाल सकते हो। मैं ऊपर से लहसुन नहीं डालती हूँ क्योंकि बच्चे पसंद नहीं करते। ऊपर से मैंने डाल दी थी दो साबुत लाल मिर्च और हमारी दाल में अच्छा सा कलर आए इसके लिए मैंने इसमें डाल दी है कस्तूरी लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च सॉरी। और जल्दी से मैंने इसको डाल दिया था दाल में, कुकर में, ऊपर से ढक दिया था। एक मिनट के लिए प्लेट को मैंने नहीं हटाया था ताकि सारी भाप दाल में अच्छे से चली जाए। तो चलिए अब लगा लेते हैं प्लेट, खाने की तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने डाल दी है चावल और ये हमारी आज की स्पेशल देसी स्टाइल वाली दाल जो एकदम से दादी नानी बनाती थी ना वैसे वाली। और इतनी लाजवाब बनती है कि हर बार यदि आप एक बार इसे बनाओगे ना तो बार बार इसी रेसिपी से आप इसे बनाना पसंद करोगे। तो फ्रेंड्स मेरा तो आज का लंच ये रहा। आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो बाय फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।